नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं थिएटर में रिलीज हुई एक हिंदी फिल्म के बारे में जिसका नाम है 12th Fail. इसके लीड रोल में आपको नजर में आएंगे विक्रांत मैसी और विकास दिव्यकीर्ति का एक छोटा सा कैमियो। इस फिल्म के जो डायरेक्टर है उनका नाम है विधु विनोद चोपड़ा। अब ये जो कहानी है वो real life IPS officer Manoj Kumar Sharma के ऊपर आधारित है और इसकी कहानी इंस्पायर्ड है 12th Fail नाम की नोवेल से जो लिखी है अनुराग पाठक ने। अब इस फिल्म को देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है उसको मैं अगर आपको बताऊं तो मेरे लिए फिल्म एक अच्छी वेल रिटर्न और हाईली इंस्पायरिंग मूवी साबित होती है। इस फिल्म को देखने के बाद आप बहुत ही ज़्यादा इमोशनल भी हो जाओगे क्योंकि कहीं ना कहीं आप इस फिल्म के साथ कनेक्ट भी कर जाओगे और ज़्यादातर जो एस्पिरेंट लोग हैं वो तो इस फिल्म से और ज़्यादा कनेक्ट हो पाएंगे। फिल्म की बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो कैसे एक चंबल के गांव का लड़का मनोज कुमार शर्मा ठान लेता है कि उसको एक आईपीएस ऑफिसर बनना है और वो निकल पड़ता है दिल्ली यूपीएससी की एग्जाम क्लियर करने के लिए और उसको किन किन संघर्षों का और मुसीबतों का सामना करना पड़ता है और कैसे फाइनली वो आईपीएस ऑफिसर बनता है, ये जानने के लिए आपको ये पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। दोस्तों, इस मूवी की जो मुझे सबसे बड़ी खास बात ये लगी है कि अपने जीवन में कितनी भी बड़ी परेशानी आ जाए, कितनी भी बड़ी मुसीबतें आ जाए, हार नहीं माननी है, मेहनत करते रहना है, संघर्ष करते रहना है। मतलब जिस प्रकार से इस मूवी में मनोज कुमार संघर्ष करते हैं, आप वो संघर्ष को देख के अपने आप को बहुत ही छोटा महसूस करते हो। जैसे कि एक सीन में जब वो ठान लेते हैं कि यार मुझे ऑफिस, ऑफिसर बनना है, तो वो बस के द्वारा निकल पड़ते हैं गुड़गांव। अब वहां पे उनका जो बैग है वो चोरी हो जाता है। अब उनके पूरे परिवार की जो जमा पूंजी है आज तक के लेके अभी तक जितनी भी जमा पूंजी उन्होंने इकट्ठी करती वो पूरी चोरी हो जाती है, कपड़े वगैरह सब चोरी हो जाते हैं। लेकिन फिर भी वो हार नहीं मानते। उसी वक्त दो दिन के बाद वो ठान लेते हैं चलो आईपीएस ऑफिसर बनना है और दिल्ली निकल जाते हैं, चाहे किसी की भी मदद लेनी पड़े। दिल्ली पहुंचने के बाद वो लाइब्रेरी में काम करते हैं, आटा चक्की की वो घंटी में काम करते हैं और वहाँ पे इतना स्ट्रगल उन्होंने देखा है, मतलब वो रहने की भी जगह एक प्रकार का नर्क लग रहा था, लेकिन फिर भी वो वहाँ पे रह के मेहनत करते हैं। वो जो संघर्ष इस मूवी में है, सच में आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मतलब वो देख के सच में आप अपने आप को कोसोगे कि आप किस चीज़ों के लिए फरियाद करते हैं। मुझे ये टीचर नहीं पढ़ पाया, मैं इस इंस्टीट्यूट से नहीं पढ़ पाया, मैं इस कोचिंग सेंटर से नहीं पढ़ पाया। मतलब आप किस किस चीज़ों से मतलब कोसते रहते हो अपने आप को। और यहाँ पे वो बच्चे आगे निकल रहे हैं जिन्होंने जीवन में ऐसा कुछ कभी देखा ही नहीं है, वो अपनी खुद की स्ट्रगल से आगे बढ़ रहे हैं। वो फिल्म में बहुत ही बढ़िया तरीके से दिखाया है। और एक बात दोस्तों जीवन में हमेशा याद रखना, हारा वही है जो लड़ा नहीं है। मेहनत तो करते ही रहनी पड़ेगी, चाहे कोई भी फील्ड हो। अगर नौकरी करनी है मेहनत करना है, बिजनेस करना है मेहनत करना है, यूट्यूब करना है मेहनत करते रहना है। मेहनत के अलावा कोई और उपाय ही नहीं है। बैठे बैठे कुछ हाथ नहीं धरने वाला।
लड़ाई तो करनी पड़ेगी, मेहनत करता ही रहना पड़ेगा। क्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा, कुछ ना कुछ नाकामयाबी मिलेगी, उससे आगे बढ़ना है। जो नाकामयाबी मिली उससे सीखना है, लेकिन आगे बढ़ते रहना है, कभी अपने आप को पीछे नहीं धकेलना है। अगर इस चीज़ से आपको फेलियर मिल रहा है, दूसरी चीज़ करना है, दूसरे से फेलियर मिला है तीसरी करना है, लेकिन करते रहना है। जब तक सफलता नहीं मिल जाती तब तक आगे बढ़ते रहना है, और यही जीवन की सच्चाई है। फिल्म में जब आप मनोज कुमार का संघर्ष देखोगे, आप सच में बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो जाओगे। फिल्म में विक्रांत मैसी ने जिस प्रकार से परफॉर्मेंस दिया है, मुझे लगता है कि वो उनके करियर का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है। उनके अलावा मनोज कुमार का रोल कोई पोर्ट्रे ही नहीं कर सकता। इतनी बारीकी से उन्होंने मनोज कुमार के कैरेक्टर को जिया है, और सच में उनको देखते वक्त कहीं पे भी ऐसा नहीं लग रहा था कि मैं किसी एक्टर को देख रहा हूँ, ऐसा ही लग रहा था कि मैं मनोज कुमार खुद को देख रहा हूँ। क्योंकि जिस प्रकार से उन्होंने अपनी संघर्ष वाली लाइफ दिखाई है, लास्ट के जो एक्सप्रेशन उन्होंने दिखाए हैं इंटरव्यू के सिलेक्शन होने के बाद, वो सच में काबिल तारीफ थे। एंडिंग में तो आप इमोशनल हो जाओगे, और जिस प्रकार से वो डायलॉग्स बोलते हैं, जिस प्रकार से उनको कभी कभार इंग्लिश समझ में नहीं आती, और जिस प्रकार से वो एक्सप्रेशन देते हैं, सच में काबिल तारीफ थी। तो विक्रांत मैसी ने अपने करियर का बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है। और फिल्म में विकास दिव्यकीर्ति का रोल बहुत ही ज़्यादा छोटा है, मतलब आप मान के चलिए कि तीन चार मिनट का ही है, उनका कुछ ज़्यादा बड़ा रोल नहीं है, लेकिन ठीक है, मतलब एक प्रकार से जो फेमस व्यक्ति है उनको लेने के लिए ही ये फिल्म को लिया गया था। और थोड़ा बहुत उन मैंने सुना है कि उन्होंने डायलॉग्स पे और थोड़ा बहुत संवाद वगैरह भी उन्होंने लिखा है, तो जितना भी उन्होंने राइटिंग की है बहुत ही बढ़िया तरीके से की है। अब दोस्तों इस फिल्म की कमियों की बात करें तो इस फिल्म में संघर्ष की लाइफ तो दिखाई है, लेकिन जो पढ़ाई वगैरह का जो सीन है या फिर जिस प्रकार से उन्होंने जो मेहनत की है पढ़ाई में, वो उतना ज़्यादा नहीं दिखाया है। मतलब एक होता है कि चलो मैं यहाँ पे मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन जो पढ़ाई है वो बहुत ही कम दिखाई है। जो मेहनत एक प्रकार से पढ़ाई के प्रति होनी चाहिए वो उतनी ज़्यादा नहीं दिखाई है। हो सकता है कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ संघर्ष ही दिखाना था और पढ़ाई के बारे में उतना ज़्यादा उनको नहीं दिखाना था, लेकिन वो अगर और ज़्यादा दिखाते तो फिल्म में मज़ा आता। फिल्म में कुछ कुछ बातें फिल्मी पना, मतलब फिल्मी तरीके से दिखा दी है, जैसे कि इंटरव्यू वाला जो सीन है उसको बहुत ही फिल्मी टच देने की कोशिश की है। वहाँ के जो डायलॉग्स है और जो बोर्ड मेंबर है बहुत ही फिल्मी सवाल पूछते हैं, ऐसा रियल लाइफ में नहीं पूछते। तो पता नहीं ऐसा क्यों किया, उसको और रियल और, और बेहतर तरीके से लिखा जा सकता था, लेकिन ठीक है, देखने में मज़ा आता है और एक फिल्म की तरह हम इसको एंजॉय करते हैं। फिल्म में मनोज और श्रद्धा का जो लव एंगल है वो मुझे थोड़ा बहुत ओड ही लगा, भले ही रियल लाइफ में ऐसा ही हुआ होगा, लेकिन फिल्म में हम कहीं से भी उनकी लव स्टोरी में कनेक्ट नहीं हो पाते। तो वो एंगल अगर दिख, नहीं दिखाते या फिर बहुत ही कम दिखाते तो भी चल पाता। फिल्म के जो गाने हैं वो उतने ज़्यादा अच्छे नहीं लगते, थोड़े बहुत मतलब सुनने में ठीक है, और फिल्म के जो साइड कैरेक्टर हैं, जो एक चाय वाले का जो कैरेक्टर है बहुत ही मदद करता है और फेल हो चुका है, वो भी छः अटेम्प्ट दे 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 के वो फेल हो चुका है, लेकिन फिर भी वो मनोज की मदद करता है, तो वो कैरेक्टर भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो ये फिल्म ओवरऑल आपको इंस्पायर ही करेगी और कहीं पे भी इस फिल्म के साथ आप डिसऑनेस्ट फील नहीं करोगे, बहुत ही ईमानदारी से बनाई हुई ये फिल्म लगती है। तो ये फिल्म आप ज़रूर से थिएटर में ही देखिएगा। इस फिल्म की जो लेंथ है वो दो घंटे छब्बीस मिनट के आसपास है। मैं इस फिल्म को दूंगा 7.5 आउट ऑफ 10 स्टार्स। आपको ये रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा वो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री।